जब इतने सारे लोग खटा होंगे और मिलकल इस राज को आगे बढ़ाने का संक्यल्प लेंगे तो कोई है इस देश में जो इस राज को आगे जाने से रुप सके इसलिए हमें जरूर हम अलग-अलग वर्ग अलग-अलग बोलचाल के लोग हैं लेकिन लक्ष एक ही है सबका जीवन कैसे चले जीवन कैसे सुरक्षीत रहे और इस संदर्म में जब हम विपक्ष में थे तो यही मुराबादी के उसमें आज तो थोड़ा सा लगता है कि सरकार उखार बन गई तो आप लोग कोई स्टेडियम का सुईदा प्राप्त हुआ नहीं तो भी बादा जलता फिर कोई खुले टान में आप लोग इखटा हो रहे होते आज देखे क्या जरुत पड़ा हर बार लाठी डंटा पिछला पांच वरसों में पता नहीं कितने करमचारियों ने लाठी डंटे खाये होंगे कितने लोगों का हाथ पर टुटा भगवान जाने है आज ऐसा क्या दिन आ गया ऐसा कौन सा बदला हो गया जो बिना लाठी डंटा क्ये काम हो रहा है क्यों सरकार लाठी डंटा चलाएगी जब उसको काम करना है और आप सब लोगों का पुरानी पेंसल भाली की बात है आप लोग की करमचारी है बहुत सारी गतिवितियों को आपके नजरों से गुजर रहा है मैं उस पर बोलना नहीं चाहूंगा लेकिन मैं आप लोग को अस्वस कर देता हूं और मेरा ये प्रयास है और इस सब्द के साथ मैं अपनी बातों को समाथ करने की खोसिस करूँगा चुकि कारिक्रम और भी हमारा है व्यस्ता थोड़ा सा भी समय क्योंकि कम है और मंजिल थोड़ा लंबा हो गया कुरोना ने थोड़ा हमारा समय खा लिया तो हम लोग गति देनी की प्रयास में है तो उसमें आप लोग की भी सहयोग अपिक्षित रहेगी जो सरकार की योजनाए है जो धरातल पर है वहां हर जरुत मंदों तक कैसे पहुँचे इसका एक इमांदार प्रयास हम आप लोगों से अपिक्षा करेंगे और आप लोग की पुरानी पैंसन के लिए मैं गोशिस कर रहा हूँ कि 15 अगस्त तक ये हम आप लोगों तक की उभार के रूप में दे है पर ही चीजे हैं हम चुकिए यहां बेवस्था बे भी बहुत दीमक है बेवस्था के अंदर भी बहुत दीमक है बचते बचाते चीजों को आपके लिए हमेशा जो आप लोगों की मांग है इस समस्या का समधान करने के लिए बलकि आप ही लोग उस समस्या का समधान करेंगे और पुखता होने का बाद उस पर मोहर लगाकर 15 अगस तक हमारी प्रयास है कि आपको ये सोगात के रूप में हम मंचों से सुनाए तब मुझे बहुत खुशी होगी आज तो आप लोग आ गए इस आसा उमीद के साथ लेकिन मैं प्रयास में था कि हो लेकिन थोड़ा सा मुझे लगा कि इतने सारे समस्याओं के बीच में इसको इस बार नहीं गोसित किया गया लेकिन मैं चाहूँगा कि मैं अगली बार जब भी मंच पर आऊ तो कागज के साथ आप लोग के समझ मैं मंच पर उसको दिखा सकते हैं तो साथियों यहाँ पर सबसे पहले तो अलग-अलग राज से आएं यहां तिलंगना से भी आएं और तिलंगना के लोगों का भी बहुत हमारे परती अभार रहता है मैं आपको बता दू आदनिय गुरुजी ने इस राज को अलग किया है इससे कोई इंकार नहीं कर सकता लेकिन मैं आपको ये भी बता दू तिलंगना राज को अलग करने में भी आदनिय अदिसों गुरुजी के एक आम भूमी का रही है जिसके वज़े से वो राज आजस्त करता हूं इन ही बातों के साथ सब को धन्यवाद जोहार यह आगा